कि किसान मांग क्या कर रहे हैं, किसान आपसे सवाल पूछ रहे हैं। किसानों के सवाल क्या हैं? पहला सवाल, किस किसान संगठन में ने आपसे यह मांग की थी कि ये तीन बिल ले आइए? आपने किस घोषणा पत्र में आपने कहा था कि आप कारपोरेट फार्मिंग, आप जो है एमएसपी के खत्म करने की बात, आप जो है हर राज्य में जाने की बात, जो प्रावधान आपने किए हैं, जमाखोरी की बात, ये किस किसान संगठन की मांग है या किस पार्टी के घोषणा पत्र में है? नंबर दो सवाल किसान क्या पूछ रहे हैं कि अगर आपने ये नियम कानून बनाए हैं तो आप हमसे बात क्यों नहीं कर रहे? दो महीने से उनके आंदोलन चल रहे थे, उन्होंने बात नहीं की। तीसरा सवाल किसान पूछ रहे हैं कि हम तो हर राज्य में जाकर पहले ही बेच सकते थे, आप तो ये झूठ बोल रहे हैं कि हमने हर राज्य में जाकर के बेचने की सहूलियत दे दी। अगला किसानों का सवाल क्या है कि अगर आपने ये कहा है कि इसमें एमएसपी का जिक्र नहीं है, एमएसपी खत्म कभी नहीं होगी, तो आपके इस समय जो देश के प्रधानमंत्री हैं वो एक जमाने में गुजरात के प्रधान मुख्यमंत्री हुआ करते थे। तो गुजरात के मुख्यमंत्री रहते हुए उन्होंने एक बात कही थी कि एमएसपी को कानूनी वैधता देनी चाहिए, कानून में लिख दिया जाना चाहिए कि एमएसपी से कम खरीद पर जेल होगी। आज वही प्रधानमंत्री बन गए तो वो क्यों नहीं एक लाइन में लिख देते कि एमएसपी कभी खत्म नहीं होगी। अगला सवाल किसानों का क्या है कि आपने कहा कि निजी कंपनियां निजी मंडियां बनाएंगी तो सरकारी मंडियों में कौन बेचेगा? निजी कंपनी निजी मंडी बनाएगी तो ये सरकारी मंडियां बर्बाद हो जाएंगी। तो ये जो किसानों के सवाल हैं, इनको सुनने की बजाय किसानों को आतंकवादी कहना, किसानों को अनपढ़ गंवार कहना, किसानों को बरगलाया हुआ कहना, इन किसानों का, इन अन्नदाताओं का अपमान है। जब यही किसान प्रधानमंत्री मोदी को वोट देकर के सबसे बड़ी पार्टी बनवाने में मदद करते रहे तो वो किसान बड़े समझदार रहे। और आज जब वो किसान कह रहे हैं कि हाँ, आप हमारा भविष्य चौपट कर रहे हैं, आप इस किसानी को बर्बाद कर रहे हैं, अंबानी अडानी के हाथों में ये सब बेच रहे हैं, तो वो किसान नासमझ हो गए, अनपढ़ गंवार हो गए। ये तो आंदोलनों के चरित्र पर जो हमला है, इस देश को अब ये भी तय करना होगा। छात्र ने लड़ाई लड़ी तो उनको टुकड़े टुकड़े गैंग कहा गया, शिक्षक लड़ाई लड़ रहा है तो उनको किसी पार्टी का एजेंट कहा जा रहा है, जब दलित लड़ाई लड़ रहा है तो उसको नक्सली कहा जा रहा है, जब मुसलमान लड़ाई लड़ने आया तो उसको आतंकवादी कहा गया, और जब शिक्षक बुद्धिजीवी लड़ाई लड़ रहा है तो अर्बन नक्सल कहा गया। यह इस देश में आंदोलनों के जमहूरियत के होने पर जो खतरा मंडरा रहा है, ये इस सरकारों ने आप, आपके सामने रख दिया। जन आंदोलनों की इस तरह से तौहीन की जाएगी। जनता चुनी हुई सरकार में अपनी सवाल पूछने के लिए राजधानी तक आती है, तीन तरफ से दिल्ली घेर करके वो बैठे हुए हैं। तो एक सवाल है, वो सवाल इस बात का है कि इस देश में फिर अपनी चुनी हुई सरकार से सवाल कैसे पूछा जाएगा? ये सवाल पूछ रहे हैं किसान। और मेरा कहना ये है, हम प्रोफेसर हैं, हमारी जिम्मेदारी है कि हम किसानों के पक्ष में खड़े हों, हम छात्रों के पक्ष में खड़े हों, हम नागरिकता कानून का भी विरोध करें। और सबसे बड़ी बात, जब बेरोजगारी का आंदोलन होगा तो भी हमारी लड़ाई है। सवाल क्यों नहीं पूछा जा रहा है कि जिसने कहा कि सौगंध मुझे इस मिट्टी की मैं देश नहीं बिकने दूंगा, बचा क्या है? रेलवे बेच दिया, एयर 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 एयरपोर्ट बेच दिए, रेलवे स्टेशन बेच दिए, हवाई सेवाओं को बेच दिया, भेल बेच दिया, बीएसएनएल बेच दिया, एमटीएनएल बेच दिया, और उसके बाद इस समय एलआईसी तक बेच रहे हैं। बचा क्या है?
अब इस बार इस देश को सोचना होगा कि एक तरफ सारे संस्थानों को निजी हाथों में बेचना, दूसरी तरफ बेरोजगारी चरम पर बढ़ना, तीसरी तरफ इसी समय नई शिक्षा नीति ला करके विश्वविद्यालयों को भी निजी हाथों में बेचना। आपके बच्चों का भविष्य खतरे में है। आप केवल इस बात के खुश हैं कि देव दीपावली आके मना लिए, आप इस बात से खुश हैं कि 370 हटा दिया, मुसलमानों को ठिकाने लगा दिया, आप इस बात से खुश हैं कि सामाजिक न्याय वालों को ठिकाने लगा दिया, आरक्षण खत्म कर दिया। अरे कब तक आप इस बात से खुश रहेंगे? और ये जहरीली मीडिया बैठ करके आप देखते हैं, इसमें आपके बच्चों के सवाल हैं क्या? बेरोजगारी पर वो डिबेट करते हैं क्या? क्या वो आपके इन सरकारी संस्थानों को बेचे जाने के खिलाफ सवाल उठाते हैं क्या? क्या इस देश में गिरती हुई अर्थव्यवस्था पर उन्होंने सवाल उठाया क्या? कहाँ बैठे हुए हैं आप? इस देश को गड्ढे में जाते हुए देखकर खुश हो रहे हैं। और आखिरी बात मेरी कि इस देश में, दुनिया में जब पेंडेमिक की सिचुएशन थी, जिस समय पूरी दुनिया आपात स्थिति में है, आपकी अर्थव्यवस्था माइनस ट्वेंटी थ्री है, आपके यहाँ बेरोजगारी 12 करोड़ लोगों के रोजगार चले गए हैं। हमारे देश में अर्थव्यवस्था कैसे काम करती थी? प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और टर्सरी सेक्टर। तो इनमें क्या होता था, जो सबसे ज्यादा रोजगार के अवसर थे वो कृषि में थे। कृषि तो वैसे ही बर्बाद कर दी गई, तो जहां सर्विस सेक्टर में रोजगार दिया जा रहा था, अब सर्विस सेक्टर एक्सीड कर रहा है, वहां कोई रोजगार नहीं मिल रहा, लोग नौकरियों से निकाले जा रहे हैं, विश्वविद्यालयों को अब निजी हाथों में बेच रहे हैं। तो ये जो कानून आप पास किए, तीन श्रमिक कानून है, याद रखिएगा। अभी मजदूर तो उतने मजबूत नहीं हो पाए हैं कि वो इन सड़कों को जाम करें, किसान तो थोड़े मजबूत हैं, और वो भी जिन इलाकों के किसान बर्बाद हो गए वहां वो नहीं विरोध कर रहे हैं। जहां किसानों में थोड़ी हिम्मत बची है, थोड़ा हौसला बचा है, थोड़ा स्पेस बचा है, वो लड़ रहे हैं। तो आपको क्या हड़बड़ी थी कि इस पेंडेमिक के समय जब संसद तक नहीं चल पा रही है, ऐसे आपात स्थिति में तीन श्रमिक कानूनों का संशोधन कर दिया कि श्रमिकों के सारे हक छीन लिए गए। श्रमिक अब अब जो अधिकार डॉक्टर अंबेडकर ने लड़ करके, तमाम सामाजिक न्याय के नेताओं ने, राष्ट्र निर्माताओं ने लड़ करके श्रमिकों को, किसानों को, नौजवानों को शिक्षा के लिए दिए थे, इसी पेंडेमिक के दौर में नई शिक्षा नीति लागू हुई है, आपके देश के विश्वविद्यालयों को, स्कूलों को बेचा जा रहा है, आपके बच्चों को पढ़ने का मौका नहीं मिलेगा। इसी पेंडेमिक के समय श्रमिक कानूनों में बदलाव ला करके हर तरह की ट्रेड यूनियन को बर्बाद कर दिया गया, मिनिमम वेज से लेकर के हर चीज बर्बाद हो गई है, सब प्राइवेट हाथों में दे दिया गया। और इसी पेंडेमिक के समय यह कानून भी लाया गया है जिसमें किसान अब सड़कों पर लड़ रहा है। तो मेरी अपील इस बात की है कि आप कब तक चुपचाप देखते रहेंगे, आप कब तक हिंदू बने रहेंगे, आप कब तक इस बात पे खुश होते रहेंगे कि मंदिर बन गया, हिंदू धर्म अब सब दुनिया का सबसे बड़ा धर्म बन जाएगा। आपकी रोजमर्रा की बहसों में, आपके घर के बेडरूम में, आपके बच्चों से संवाद में क्या बातें होती हैं कि हिंदू धर्म आगे बढ़ रहा है, या ये बात होती है कि तुमको अगली डिग्री कौन सी लेनी है, तुम अगली पढ़ाई कहाँ पढ़ोगे, किसानी में अगली फसल कौन सी उगाई जाएगी, हमारे यूपी में गन्ना फसल, गन्ना को जो बेचा गया उसका पैसा नहीं मिल रहा है।
और बेरोजगार लड़के से क्या बैठ करके आप ये कह सकते हैं क्या कि तुम्हारा हिंदू धर्म अब अच्छे जा रहा है, तुम देव दीपावली मनाओ? तो प्रधानमंत्री मजाक बना रहे हैं। इस देश की आम आवाम को सोचना है कि अपने बच्चों का भविष्य बचाना है तो ये मंदिर मस्जिद, यह हिंदू मुस्लिम और यह आतंकवादी कहना, ये सबको बदनाम करना, सबको मूर्ख कहना बंद करिए और किसानों के साथ खड़े होइए। और बेरोजगारी, निजीकरण, किसानों की समस्या, श्रमिकों की समस्या, शिक्षा बचाने की समस्या, यह है असली सामाजिक न्याय और हम सामाजिक न्याय वाले ये लड़ाई लड़ते हैं। तो ये सारे नेताओं के बच्चे कभी हिंदू धर्म खतरे में होता उसको बचाने नहीं गए। अमित शाह का बेटा जय शाह और कई सौ गुना टर्नओवर करके अपनी कंपनी को खड़ा कर लेता है। हम, आ, जो शिक्षा मंत्री हैं वो अपनी बेटी की एक तस्वीर बड़ी अच्छी पेश कर रहे थे कि मेरी बेटी विदेश के फला यूनिवर्सिटी से ये डिग्री पा ली है, अब इससे भी बड़ी डिग्री पाने के लिए वो अमेरिका के इस इंस्टीट्यूट में जा रही है। और उसी समय उसी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के, उसी भारतीय जनता पार्टी के, बजरंग दल के तमाम नेता जो हैं, उन सारे लोगों के बच्चे या तो बड़ी बड़ी कंपनियां चला रहे हैं या तो वो अच्छी तालीम पा रहे हैं। कोई हिंदू धर्म बचाने नहीं जाता, तो वो किसानों के मसले पर क्यों आएंगे? वो अपना एजेंडा पूरा कर रहे हैं। उनका एजेंडा क्या है? इस देश को हमेशा हिंदू मुस्लिम की नफरत में बांटते रहो। उनका एजेंडा क्या है? इस देश में कभी वह माहौल न बनने दो कि शिक्षा पर, रोजगार पर, मजदूर किसान पर, निजीकरण पर कोई बहस हो। इसीलिए वो इसमें शामिल नहीं होंगे। लेकिन जैसे ही आपके घर में सब कुछ ठीक होगा, वो आपकी चौखट पर आएंगे और कहेंगे कि आपका हक हम मुसलमानों ने छीन लिया। कौन सा मुसलमान इस देश में इतना ताकतवर है कि जिसने हिंदुओं का हक छीना हो? हमारी शिक्षा को, हमारे रोजगार को, हमारे आरक्षण को किसने छीना है? ये कोई मुसलमान ने, कोई अर्बन नक्सल ने, किसी ने नहीं छीना। तो ये सारे लोग का काम ये है कि इस देश में झूठी बहसें फैलाना। तो ये किसानों के मसले पर नहीं आएंगे, ये सब नफरती लोग हैं। इस देश को तय करना है कि नफरत जीते या मोहब्बत जीते, आपके बच्चों का भविष्य किसमें है, ये सवाल। हम किसानों की बात क्यों कर रहे हैं? हम बिरसा मुंडा को याद करें, हम तिलका मांझी और सिद्धू कानू को याद करें कि जिस जिन लोगों को इस देश में स्वतंत्रता सेनानी सेनानी नहीं कहा गया, लेकिन उस जमाने में वो अपनी जमीन के लिए, अपने जमीन के मालिकाना हक के लिए पहाड़ों पर गोलबंद कर करके आदिवासियों को लड़ते हुए अपनी तीर और धनुष से उन्होंने इस देश को आज़ादी की लड़ाई लड़ने का, इस देश को लोकतंत्र का, अपने हक को बचाने का पाठ पढ़ाया है। नील की क्रांति से लेकर के अवध का किसान विद्रोह, यहाँ तक का पूरा रवायत रही है। तो किसी भी दौर में किसान दबा नहीं है, किसान तब तक सहता है, मौसम की मार भी सहता है, किसान बिजली को, पानी को तरसता है, किसान गर्मी सर्दी बरसात को झेलता है और पूस की रात का वो हल्कू जब अपने खेत में सो रहा होता है तो उसे याद आता है कि अगर मैं इस खेत को, अपनी फसलों को नहीं बचा पाया तो ये सूदखोर मेरी फसलों को ले जाएगा, मेरा परिवार भूखों मरेगा। रात भर जागता है, बावजूद इसके वो अपने खेत को नहीं बचा पाता है और किसान से मजदूर हो जाता है। आज इस देश के लाखों लाख हल्कू लाखों लाख होरी अपनी जमीन से बेदखल होने वाले हैं। और अगर इस देश को बचाने वाले लोग जो दावा कर रहे हैं कि किसान नासमझ हैं, इन हल्कू और इन होरी और धनिया की लड़ाई आज भी जारी है। तो वो लड़ाई वो लड़ रहे हैं और हम उम्मीद करते हैं कि वो लड़ाई जीतें, लेकिन जिनसे वो लड़ाई है, कारपोरेट घराने, बड़े बड़े लोग, वो उनको बर्बाद करने पर आमादा हैं। अब देखना यह है कि कौन जीत।